अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसे कि पार्ट वन में sharjah से umrah को by road कैसे जा सकती बोल को पूरे डिटेल्स वगैरह देखो थी। वीज़ा पर हेड 450 कॉस्ट पड़ को है। तो मैं मल्टीपल वीज़ा भी ले सकती हूँ एक वन ईयर का। तो डिपेंड करता है जो मर्ज़ी है तुम्हें वो सेम प्राइस में ऑलमोस्ट 450 से 550 के अंदर ही तुम्हें मल्टीपल एंट्री वीज़ा मिल जाता है एक साल का। दूसरी चीज़ क्या बात है, मैं लास्ट वीडियो में ये बोली थी कि हमें sharjah से जिद्दा जा रही, तो सॉरी उसमें मैं रियाद बोलना कंफ्यूज कर ली थी। तो हमें sharjah से रियाद निकले, पहले मदीने को जाने का प्लान था हमारा। तो ऑलमोस्ट हमें चार से सवा चार कने हमें रियाद पहुंच गए थे। तकरीबन टोटल आवर्स साढ़े ग्यारह से बारह घंटे की जर्नी है। इवन हमें बीच में थोड़ा थोड़ा स्टॉप देखो, वॉशरूम्स वगैरह को जाको फ्रेश होकर निकले तो भी अल्हम्दुलिल्लाह सुबह में साढ़े चार बजे निकले सो चार तक हमें रियाद को पहुंच गए थे। तो तुम्हें स्पीड मेंटेन कर ले को क्रूज़ में ड्राइव करे तो माइलेज और तुम्हारा टाइम भी बहुत अच्छे से मेंटेन कर ले सकती हैं। रियाद को हमारा फर्स्ट टाइम विज़िट है। माशाल्लाह शहर बहुत खूबसूरत है और ट्रैफिक भी माशाल्लाह वैसे है। जैसा तो मैं Uae में दुबई sharjah वगैरह में देखती हूँ, ऑलमोस्ट मेन हाईवे में सब ट्रैफिक वैसे थी। तो रूम्स को जाने से पहले क्या तो भी पार्सल ले को जाएंगे कि अब तो इतना थक्को थे, फिर दोबारा खाने बाहर निकलने का बहुत मुश्किल था। उस वजह से तो हमें पहले जाको अलबैक ले लिए। नेक्स्ट एक दो तीन रूम्स को सर्च करें तो बहुत कॉस्टली थे, तो उस वजह से ये आपको फर्निश्ड विला बहुत अच्छे रीज़नेबल प्राइसेस में तुम ना ये कॉन्टिनेंटल होटल्स के रूम्स के कंपेयर करेगा तो तुम्हें उससे बहुत कम प्राइसेस में तुम ना ऐसे फर्निश्ड वाले विलेस मिलती हैं। पूरा विला तुम ना एक पूरा दिन भी तुम्हें स्पेंड कर सकती हैं या तुम्हारी मर्जी, लेकिन पेमेंट एक दिन का रहता है। और बार्गेनिंग करे तो तुम ना दो सौ तीन सौ रियाल उसमें कम भी करती हो। तो पर डे 800 रियाल का था। तो बार्गेनिंग के बाद जस्ट हम ना एक नाइट स्टे करना था हमें। स्विमिंग पूल, वाटर गेम्स वगैरह बहुत कुछ थे, किचन, लिविंग रूम और एक बेडरूम सब कुछ था। अगर तुम्हें पूरा एक दिन भी स्टे कर रही तो बहुत अच्छे रीजनेबल प्राइसेस में बहुत अच्छे ऐसे फर्निश्ड विलेज ना रियाद में मिल जाती हैं। तो जैसे कि मैं पहले बोल को थी कि जस्ट एक नाइट रेस्ट के वास्ते हमें यहाँ स्टे थे सो तो अर्ली मॉर्निंग 4:30 को हमें निकले यहाँ से। और विला के अपोजिट एक पेट्रोल बंक था, तो दोबारा से फुल करा ले। रियाद से madina को आठ घंटे की जर्नी वो तो, और उसके ऊपर से मदीने में उस दिन नुसुक ऐप में अपॉइंटमेंट ले को थे।
उसके बगैर रियाजुल जन्ना में एंट्री मिलना इट्स इम्पॉसिबल. क्यों बोले तो बहुत स्ट्रिक्ट रूल्स एंड कंडीशंस हैं वहाँ पे। अगर ऐसा ज़ियारत को जाना चाह रही तो वो जा सकती, लेकिन अगर रियाजुल जन्ना को तुम्हें वहाँ मेंबर के पास जाकर नमाज़ पढ़ना चाह रही तो उसके वास्ते तुम्हें नुसुक ऐप में ज़रूर लाजिम तुम्हें अपॉइंटमेंट लेको टाइम फिक्स करना बहुत ज़रूरी है। ये तुम्हें ख़ुद इंडिविजुअल भी कर ले सकती, जस्ट वीज़ा नंबर तुम्हारा उसमें डालने का रहता है और जो भी उसमें इंफॉर्मेशन पूछ को ही उसे तुम्हें फिल करेगा तो तुम ना अलॉटेड टाइम्स मिलती। Now and then तुम्हें चेक करते रहना हाफ एन आवर में। अगर सबसे आसान क्या कहता अगर तुम्हें वीज़ा और टिकट्स कोई भी ट्रैवल एजेंट के थ्रू अगर बुक करा रही तो उनसे बोले तो तुम्हें उनको उन्होंने तुम ना ईजिली तुम ना उन्होंने अपॉइंटमेंट फिक्स कर को देती। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ क्या कहते हैं, क्यू आर कोड मिलने के बावजूद भी तुम्हारा टाइमिंग से एक टू आवर्स पहले तुमना एक कोड मिलता है, अगर उसके बगैर तुम्हें गए तो तुम्हें फिर भी नहीं जा सकते और पूरा एक साल तुम ना रियाजुल जन्ना की एंट्री नहीं मिल सकती। तो ये आपको थोड़े नए रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं जो कि वहाँ के पब्लिक को मेंटेन करने के वास्ते शायद उन्होंने मेंटेन कर ले को ही। तो उसके वास्ते नुसुक ऐप में अगर लेना चाह रही तो एट ए टाइम अगर तुम्हें रजिस्टर भी करे उस टाइम पे टाइम नहीं लिए तो भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स होने के चांसेस रहती। ऑलरेडी रजिस्टर्ड कर को भी दिखाते रहता है वो, तो उसके वास्ते जो भी करना है एट ए टाइम ले को करो, नहीं तो एक साल तक तुम ना वहाँ की रियाजुल जन्ना की अपॉइंटमेंट मिलना बहुत मुश्किल है। और तकरीबन हमें सिक्स फिफ्टीन सिक्स ट्वेंटी तक एक पेट्रोल बंक को पहुँचे। यहाँ को ब्रेकफास्ट पाकिस्तानी रेस्टोरेंट्स वगैरह क्लोज थे यहाँ, अभी नया बनने को था यहाँ। तो जो अरेबियन ब्रेकफास्ट है वो अवेलेबल था, रीज़नेबल प्राइसेस में था, सिक्स दिरहम्स में सैंडविचेस वगैरह थे। तो वो सब जूस वगैरह बखाला से लेकर हमें यहाँ से निकले। और जैसा कि ये सब लॉन्ग जर्नी से तो गाड़ी में तुम्हें बैठ को पूरी चीज़ें खाती, स्नैक्स वगैरह, लंच या ब्रेकफास्ट वगैरह भी तुम्हें खाए। तो अगर गाड़ी को ज़्यादा गंदा नहीं करना तो छोटे वाले गार्बेज कवर्स रखो रहो, जो भी कचरा है उसमें डाल को तुम्हें एक जगह फेंक सकती, तो गाड़ी भी ज़्यादा गंदी नहीं होती और बाहर भी तुम्हें कचरा फेंकने का टेंशन नहीं रहता। तो छोटे वाले garbage covers easily one to ten या कहाँ भी तुम ना अवेलेबल ही। तो ये सब चीज़ें और वेट वाइप्स हो और एक जाय नमाज और सीज़र, एक नाइफ़, फ्रूट्स वगैरह क्या तभी ले को तुम्हें अगर खाना चाह रही हूँ उसके वास्ते। और umrah के बाद जो बाल काटने का एक ये है तो उसके वास्ते लेडीज़ को भी बहुत ज़रूरत पड़ती है। तो एक सीज़र ज़रूर याद से रख लो तुम्हें अपने बैकपैक में। और बैकपैक्स छोटे तुम्हें जैसे कि शू वगैरह तुम्हें उसमें पीछे रख लेने का रहता है या छोटा पानी का बॉटल वगैरह, उसके वास्ते लाजिम जो लाइट वेट के बैकपैक्स आती उसे तुम्हें रखो रहो। तो ये सब चीज़ें बहुत ज़रूरी पड़ती हैं। वहाँ जाको तुम ना अगर कम टाइम रहा तो तुम्हें परचेज़ करने के वास्ते टाइम मिलता नहीं मिलता नहीं बोल सकते। और सॉक्स वगैरह अगर ज़रूरत है तो वो भी रख लेना। और दूसरी चीज़ क्या कहते हो, नए वाले चप्पल ले को वहाँ चलने के वास्ते परेशानी कभी नहीं कर लियो। क्यों बताओ, जो भी तुम ना कंफर्टेबल ही, शू हो या स्लीपर्स हो, जो कंफर्टेबल ही वैसे चप्पल तुम्हें रख लियो। नए वाले लेना पहनना बोल को पहनने के बाद पाँव में दर्द आना लाजिम होता है वो, अगर नए वाले चप्पल तुमने एडजस्ट नहीं हुए तो। तो इस वास्ते एक्स्ट्रा पेयर एक ज़रूर गाड़ी में रखो रहो। अगर वो एडजस्ट नहीं हुए तो तुम्हें अपने पुराने वाले चप्पल ही पहन सकती। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमें एक बजे तक जो प्री बुक हमें कर को थे होटल अपार्टमेंट, वहाँ पे आको पहुँचे हमें। मदीने में दो नाइट स्टे का प्लान था और अल्हम्दुलिल्लाह एक प्राइवेट टैक्सी के थ्रू हमें मस्जिद नबवी में एंटर हुए। यहाँ की फीलिंग वो बोल को फ़ायदा नहीं है, जो भी जाको ही उन्होंने महसूस कर सकती कि यहाँ पे आको तुमने कितना सुकून और वो मंज़र देखो तुम्हारा दिल कितना खुश होता बोल को। तो हमें गाड़ी की पार्किंग अपार्टमेंट के सामने कर को थे, जो होटल अपार्टमेंट्स में हमें स्टे कर को थे वहाँ पे गाड़ी की पार्किंग कर को जस्ट एक प्राइवेट टैक्सी लिए दस रियाल में उन्होंने आपको यहाँ पे ड्रॉप करें। मदीने में ज़मज़म के पानी के हवाले से एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ क्या बोले तो बहुत जने को ये मालूम नहीं है कि हर जगह पे यहाँ ज़मज़म नहीं है बोल को। इतने जने ज़मज़म के पानी कर को समझ को जो नॉर्मल पानी है वो पूरा कैरी कर ले को जाले को थे। और वहाँ के वर्कर्स को पूछने के बाद उन्होंने बोले कि बाहर जो भी है बस थोड़ी जगह ऐसे ही जहाँ पे तुम्हें ज़मज़म लिखा हुआ है वहाँ तुम्हें कलेक्ट कर सकती हैं, नहीं तो मस्जिद के अंदर ही तुम ना ज़मज़म है सो। अब देख सकती हैं तुम्हें यहाँ जो भी पानी कलेक्ट कर रही है ज़मज़म नहीं है। अगर सुखिया ज़मज़म लिखो है उसके ऊपर तो वो ज़मज़म का पानी, अगर ऐसा सुखिया ज़मज़म नहीं लिखो है तो समझो कि वो नॉर्मल पानी। लेकिन मक्के में हर जगह तुम ना ज़मज़म का पानी अवेलेबल है। सिर्फ मदीने में आपको बाहर के एरिया में जो भी पानी रख।